आखिर ये कैसी स्मार्ट सिटी जहां पानी के लिए खाली बर्तन लेकर प्रदर्शन करने को मजबूर हुए लोग। श्रीराम कॉलोनी के वाशिंदे बोले तीन दिन से पेजल की भारी किल्लत। बोले गरीबों की कहां सुनते अधिकारी लगाए मुर्दाबाद के नारे। फिरोजाबाद के नगर निगम क्षेत्र श्रीराम कॉलोनी के वाशिंदों ने पेजल की समस्या से तंग आकर खाली बर्तन लेकर जल निगम का विरोध प्रदर्शन करते हुए किया। बताया गया तीन दिन से पानी नहीं आ रहा है। हमारी कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। खाली बरतन लेकर प्रदर्शन करने वाली महिलाओ में एक शेत्रिय महिला रजनी ने बताया कि 3-4 दिन से पानी नहीं आ रहा है, ये कैसी स्मार्ट सिटी है, बच्चे गलियों में गिर जाते है, हमारी कहीं कोई सुनवाई नहीं है. भूरी देवी ने बताया कि पानी की वजह से बहुत परेशानी हो रही है, तीन दिन से पानी नहीं आ रहा, पाइपलाइन में दिक्कत बताई जा रही है, पर सुनवाई कोई नहीं कर रहा, गरीबों की कोई भी अधिकारी नहीं सुनता है. इसलिए मजबूरन आज खाली बरतन लेकर प्रदर्शन करना पड़ा, जल निगम अधिकारी होश में आओ, पानी नहीं तो घर को जाओ, मुर्दाबाद के नारे तक लगाए, अब सवाल यह उठता है, एक तरफ नगर निगम द्वारा शहर को स्माट सिटी बनाने के दाव जल लेकर रहे हैं, आज यह वालती बगएर आत्मे और सड़क पर हैं, तिंचा देन होगया, इसको उनिया रहा है, नहीं ब्च्छे निकलते हैं, वो जाने में परेसानी होती है, और गली में गिरते हैं बच्छे इस विसनारे हैं, तो यह पर्चों 31 करोड का काम का अधिका बच्टों को छोड़ने जाते हैं अपच्छे गिर जाते हैं इनी तिकत हो रही है बता हूं क्या करें बूरी जी आप यहां बाल्टी लेकर आई हो क्यों आई हो बजय क्या है काहां पर किस जग है और तो आपने अधिकारियों से करोलो रुप्या मेर लगा रही है तो आप यहां नहीं है तो मेर यहां आती नहीं है आती नहीं है को ना कोई ना रहे मा को ची स्कुल्यादी ना